नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल mr sb classes पर। दोस्तों, इस वीडियो में आप लोगों के सवालों के जवाब देने की कोशिश करेंगे। आइए एक एक करके सवाल ले लेते हैं। आगे बढ़ने से पहले रिक्वेस्ट है, चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। 10 से 12 सवाल इस वीडियो में लेंगे तो वीडियो थोड़ा सा 10-15 मिनट लंबी हो सकती है, तो थोड़ा सा धैर्य बनाकर रखें, सभी के सवालों का जवाब देने की कोशिश करेंगे। तो दीपक जी का सवाल है पहला, सर मैंने सुना है hkrn में हटाते नहीं है, फिर पैडी सीजन के लिए कैसे? तो पैडी सीजन यानी कि धान के सीजन के लिए दोस्तों एएलएम की जो भर्ती की जानी है बिजली विभाग में, उसके बारे में साथी पूछ रहे हैं। तो मैं आप लोगों को बता दूं कि बहुत सारे कर्मचारियों को लगाया भी जा चुका है कौशल रोजगार निगम के द्वारा और बहुत सारों को हटाया भी जा चुका है। तो ऐसा कुछ नहीं है कि कौशल रोजगार निगम में कर्मचारियों को नहीं हटाते हैं। जो फाइनेंस डिपार्टमेंट की तरफ से लेटर जारी किया गया था, उस लेटर में स्पष्ट था कि कौशल रोजगार निगम बाजार मूल्यों के अधीन काम करेगा, यानी कि कर्मचारी की जरूरत है तो उसको रख लिया और कर्मचारी की जरूरत पूरी हो गई तो उसको अलग कर दिया, यानी कि उसको हटा दिया। तो इस तरह से काम करेगा, ऐसा कुछ नहीं है कि कौशल रोजगार निगम में कर्मचारियों को नहीं हटाया जाएगा। एक अच्छी खबर ले लेते हैं यहाँ पर साथ में, आज ही पता किया हमने ये Panchkula head office irrigation department में तो कौशल रोजगार निगम के तहत जो कर्मचारी काम करें साथी, क्या उनकी सैलरी डाली जा चुकी है? तो हमारे जो कॉन्टैक्ट है वहाँ पर उन साथी ने रिप्लाई दिया है yes, paid up to June 2022। तो जून 2022 तक की सैलरी आ चुकी है irrigation department Panchkula head office की तरफ से। इसके बाद नेक्स्ट ले लेते हैं, यहाँ पर ये सवाल है धीरज जी का, यहाँ पर जो डीईओ एडमिनिस्ट्रेशन में पोस्टेड है उनके लिए सैटरडे ऑफ है या नहीं है? तो देखिए, छुट्टियों से रिलेटेड काफ़ी सारी परेशानियां चली हुई हैं और उसमें सबसे मुख्य जो कारण है परेशानी का वो ये है कि सभी डिपार्टमेंटों के लिए एक जैसा सर्कुलर जारी कर दिया है कौशल रोजगार निगम ने या फिर सीएस हरियाणा की वेबसाइट पर जो 30/6/2022 को पॉलिसी आई थी उसमें, जबकि अलग अलग विभागों में छुट्टियों का अलग अलग तरीका रहता है। जैसे एजुकेशन डिपार्टमेंट में कुछ ज़्यादा ही छुट्टियाँ हो जाती हैं, दूसरे विभागों में वो छुट्टियाँ नहीं मिल पाती हैं। तो कुछ इसी तरह से यहाँ पर जैसे शनिवार की बहुत सारे डिपार्टमेंटों में छुट्टी होती है लेकिन बहुत सारों में नहीं भी होती है। तो बहुत सारे डिपार्टमेंट है जो शनिवार की छुट्टी करते हैं तो वहाँ पर कर्मचारी वो जो कौशल रोजगार निगम के कर्मचारी वो भी छुट्टी मांगते हैं, तो वहाँ पर दिक्कत आती है कि साथियों अगर आप लोगों ने ध्यान दिया हो तो जो आप लोगों की अटेंडेंस लगाने का फॉर्मेट है वो पूरा का पूरा पूरे हरियाणा में एक जैसा है। अगर वहाँ पर पर डे की जो अटेंडेंस लगाई जाती है और शनिवार को आप लोगों की छुट्टी वहाँ पर भर दी जाएगी तो आप लोगों को सैलरी से रिलेटेड परेशानी आएगी, सैलरी कटेगी, वो सारी सारी परेशानियाँ हैं। तो इसलिए आप लोगों को छुट्टी करना ना करना वो आप लोग समझ सकते हैं क्यों छुट्टी मतलब करना ठीक नहीं है, क्योंकि वहाँ पर हाजिरी जो भरी जाएगी आपकी कम हो जाएगी। इसके बाद अमर सैनी जी साथी लगातार जुड़े रहते हैं और सबसे मुख्य जो मांग लगातार उठाते रहते हैं जॉब सुरक्षा की मांग ये लगातार करते रहते हैं कि कच्चे कर्मचारियों को भी जो जॉब सुरक्षा दी जाए। तो मैं आप लोगों को बता दूं साथियों, चाहे वो कौशल रोजगार निगम है या फिर ठेकेदार के थ्रू लगे हुए थे पहले, कहीं पर भी जॉब सुरक्षा का कोई मैटर नहीं है कच्चे कर्मचारियों के मामले में। कौशल रोजगार निगम में तो और भी ज़्यादा बुरा हालात होते हुए नजर आ रहे हैं, क्योंकि किसी भी समय कर्मचारी को निकाल दिया जाता है। कम से कम ठेकेदार के थ्रू लगे रहते थे तो ज़्यादातर कर्मचारियों को ये भरोसा रहता था कि एक साल का हमारा कॉन्ट्रैक्ट है, दो साल का है, कहीं ना कहीं बातचीत करके थोड़ा बहुत आपस में मतलब एक तरह से मेल मिलाप करके मतलब कर्मचारी लगा रहता था, अपना पूरा सीजन निकाल ले, लेता था एक साल या दो साल के लिए। लेकिन कौशल रोजगार निगम में कब आपकी छुट्टी कर दी जाएगी कुछ भी पता नहीं चल रहा है, अचानक से हटा दिया जाता है सीधा। इस तरह की जॉब सुरक्षा यहाँ पर कोई भी मायने नहीं रखता कौशल रोजगार निगम में। इसके बाद नेक्स्ट ले लेते हैं, सोमवीर नैन जी भी लगातार जुड़े रहते हैं, तो भाई का जो एक्सपीरियंस इन्होंने डाला था वो अप्रूव हो गया है, कॉन्ग्रेचुलेसन, आपका जो एक्सपीरियंस अप्रूव्ड हो गया है, इन्होंने साथी ने कमेंट्स किया था, बहुत सारे साथियों के रिजेक्ट भी हुए हैं। इसके बाद नेक्स्ट ले लेते हैं, अशोक कुमार जी साथी पूछ रहे थे कि इनका जो है डेजिग्नेशन यानी कि पोस्ट कैसे चेंज करनी है वो ये पूछ रहे थे। वैसे हमने पर्सनल इनको रिप्लाई भी दे दिया था, लेकिन सभी के लिए भी जानना जरूरी है कि जो डेजिग्नेशन चेंज करने का ऑप्शन है वो है पे प्रोटेक्शन के साथ ही दे रखा है। जहां पर पे प्रोटेक्शन आप यूज करते हैं तो वहीं पर जो है डेजिग्नेशन चेंज करने का ऑप्शन भी है और उसको एक ही बार यूज किया जा सकता है, तो सावधानी से करें जो भी करना है। इसके बाद नेक्स्ट ले लेते हैं, यहाँ पर राहुल जी का सवाल है। सवाल क्या है साथी इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं कि इनका जो है अप्रेंटिसशिप का एक्सपीरियंस इन्होंने लगा रखा था वो भी अप्रूव्ड हो गया, तो साथी को भी कॉन्ग्रेचुलेशन, अप्रेंटिसशिप का एक्सपीरियंस इनका अप्रूव्ड हो गया है, बहुत ही अच्छी बात है। बहुत सारे साथियों का रिजेक्ट हो चुका है, तो ये भी परेशानी किसी के सामने आई हुई है। इनके बाद सत्यवान जी का जो एक तारीख को, एक अप्रैल को दोस्तों इनका लेटर इश्यू हुआ था, लेकिन कोई सुनवाई नहीं हुई है। यहाँ पर स्टेट हाँ, जो haryana state ware house corporation, तो corporation state ware house to corporation में सबसे ज़्यादा बुरा हाल यहाँ पर मैंने देखा कर्मचारियों का, जिनमें सिक्योरिटी गार्ड भी काफ़ी संख्या में यहाँ से हटा दिए गए हैं। कौशल रोजगार निगम में नाम रजिस्ट्रेशन करवाने के बाद भी, और इनको तो ज्वाइन ही नहीं करवाया गया। देखिए वैसे तो आपका जो टर्म जो ज्वाइनिंग करने का वो तो समाप्त हो चुका है, टाइम ओवर हो चुका है, क्योंकि पंद्रह दिन के अंदर ज्वाइन करना होता है, तो अब वो लेटर का कोई मीनिंग नहीं है। तो जो साथी हटाए गए तो काफ़ी सारी संख्या में थे। एक साथी का पर्सनल रूप से बातचीत हुई थी उनसे, हमने उनको यही सलाह दी थी कि लीगल तो आप लोग कोई भी यहाँ पर अथॉरिटी नहीं है कि आप लोग क्लेम कर सकें कानूनी रूप से कि आप लोगों को क्यों हटा दिया गया, क्योंकि कौशल रोजगार निगम ने पहले से ही ऐसा इंतजाम किया कि कोई भी क्लेम नहीं कर सकता। लेकिन आप मानवीय पहलू लेकर कौशल रोजगार निगम के पास जा सकते हो, अपने मंत्री के पास जा सकते हो, ताकि कहीं ना कहीं एडजस्टमेंट हो सके आप लोगों के हटाने के बाद। क्योंकि एक मीटिंग में दोस्तों ये बातचीत हुई थी, अगर कोई भी डिपार्टमेंट किसी कर्मचारी को समय से पहले जरूरत पूरा होने के कारण हटा देता है, यानी कि किसी कमी को देखते हुए नहीं कर्मचारी की, वैसे जरूरत पूरा होने पर हटा देता है, तो उस कर्मचारी को कहीं ना कहीं मानवीय पहलू देखते हुए एडजस्ट करने की कोशिश की जाएगी। और ये तो बहुत सारे कर्मचारी जो हटाए गए हैं स्टेट वेयर हाउस से, तो उनको भी अगर वो अपनी आवाज़ उठाएंगे तो कहीं ना कहीं जरूर एडजस्ट किया जाएगा। अगला जो है सवाल है यहाँ पर प्रवीण जी बता रहे हैं, भाई जी दो महीने हो को जो है हो गए हैं ट्राई करते हुए, मिल नहीं रहा फ़ोन, यानी कि ये कौशल रोजगार निगम के जो फ़ोन दिया हुआ है उस पर ट्राई कर रहे हैं, पता नहीं लग रहा है। और दो महीने की सैलरी तो इनकी आ गई है, पीएफ और ईएसआई का इनका मैटर उलझा हुआ है। तो पीएफ और ईएसआई का जो मैटर है इनका दोस्तों आप लोगों को पता है, कौशल रोजगार निगम ने एक प्राइवेट कंपनी को दिया हुआ है टेंडर, ठीक है, वही उसको हैंडल करिए, किसका खाता खोलना, किसका कब क्या करना है, तो वो चला हुआ है। लेकिन आपकी सैलरी आ गई है तो ये भी बहुत बड़ी बात है। बहुत सारे साथियों की सैलरी ही नहीं आ रही है, बहुत सारे डिपार्टमेंटों में सैलरी अटकी हुई है। और सैलरी अटकने का सबसे बड़ा कारण ये है कि अगर एक आपके विभाग में अगर एक कर्मचारी के अकाउंट से रिलेटेड या फिर सैलरी से रिलेटेड कोई परेशानी है, जब तक वो परेशानी दूर नहीं होती है तब तक पूरे के पूरे कर्मचारी सभी के सभी कर्मचारियों की सैलरी अटकी रहेगी। यानी कि आएगी तो सभी की एक साथ आएगी, वरना एक कर्मचारी दो कर्मचारी की भी अटक गई तो सबकी अटकी रहेगी। ये परेशानी है। दूसरी परेशानी यह है कि डिपार्टमेंट लॉगिन जब आप लोग करते हैं haryana kaushal rojgar nigam के पोर्टल पर, वहाँ पर स्पष्ट दिखाया गया है कि कोष ईपीएफ या ईएसआई से रिलेटेड अगर कोई परेशानी है तो आप लोगों की जो सैलरी रुक सकती है। ऐसी आप लोगों को मतलब उसमें व्यवस्था की गई है कौशल रोजगार निगम की तरफ से। यहाँ पर अगला कमेंट ले लेते हैं ओपीजी का। यहाँ पर सर मेरा एक्सपीरियंस वेरीफाई का मैसेज आया है, क्या अब ज्वाइनिंग हो सकती है? तो एक्सपीरियंस वेरीफाई होने का कोई मतलब नहीं है कि आप लोगों की ज्वाइनिंग भी हो जाएगी, इसकी कोई श्योरिटी नहीं है। बहुत सारे साथियों के बहुत दिन से एक्सपीरियंस वेरीफाई हो चुके हैं, लेकिन कोई मतलब नहीं उनका ज्वाइनिंग हुई है नहीं हुई है। तो बहुत सारे किसी भी साथी ने ऐसा नहीं अब तक बताया है कि भाई एक्सपीरियंस वेरीफाई होने के दस दिन के बाद, दो दिन के बाद, चार दिन के बाद, एक महीने के बाद उनकी ज्वाइनिंग हो गई है। सिर्फ वेरीफाई हो गया, ये अच्छी बात है, रिजेक्ट नहीं हुआ, इससे भी काफ़ी संतुष्टि वाली बात है। एक्सपीरियंस वेरीफाई होने के बाद कहीं ना कहीं आपका जो शॉर्ट लिस्ट तो होने की उम्मीद तो बन ही गई है। इसके बाद कोमल जी बोल रही हैं यहाँ पर, सर मेरा एक्सपीरियंस वेरीफाई हो गया है लेकिन फिर अपडेट का मैसेज दोबारा से आ गया है। देखिए अपडेट का मैसेज बहुत सारे साथियों के पास एक बार, दो बार, दो दो बार भी आया है। तो जिसका एक्सपीरियंस वेरीफाई हो गया है वो दोबारा से वेरीफाई ना ही करे तो ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि कौशल रोजगार निगम ऐसे ही रैंडमली सभी के पास मैसेज जो है लगातार भेज देता है। तो फिर से आप लोग अगर आप अपडेट करोगे तो उसका जो है जो प्रोसीजर है वो दोबारा से स्टार्ट हो जाएगा और दोबारा पता नहीं आपका वेरीफाई कब होगा नहीं होगा। तो अगर एक बार वेरीफाई हो गया तो उसको ना ही छेड़े तो ज़्यादा अच्छा है, ठीक है। तो अगला कमेंट्स ले लेते हैं। सवाल है ये भाई रजत जी का यहाँ पर, सर जी हेल्थ डिपार्टमेंट में गैस मोनली मोनीफोल्ड की पोस्ट क्रिएट करने से रिलेटेड है इनका साथियों। तो पोस्ट क्रिएशन का जो पहला स्टेप है वो आपका डिपार्टमेंट ही स्टार्ट करेगा, क्योंकि आपके डिपार्टमेंट में कोई स्पेसिफिक पोस्ट है, विशेष पोस्ट है जो आपके डिपार्टमेंट में ही होती है। तो डिपार्टमेंट अपनी जो है संतुति भेजेगा, आगे रिक्वेस्ट भेजेगा जी हमें ये पोस्ट जो है क्रिएट करनी है। तो फिर उसको जो है आपका जो फाइनेंस डिपार्टमेंट है वो भी और कौशल रोजगार निगम है वो भी अप्रूव करेगा, तब जाकर वो जो है जॉब का जो प्रोफाइल है उसमें ऐड हो जाएगा जॉब रोल में कौशल रोजगार निगम के, ठीक है। तो इसमें दूसरा व्यक्ति कोई कुछ नहीं कर सकता है, तो आपका डिपार्टमेंट ही करेगा तो ज़्यादा जल्दी होने की जो है चांस है। इसके बाद सोनू जी यहाँ पर बोल रहे हैं, sir Haryana ware house corporation में सिक्योरिटी गार्ड का उनका नहीं हुआ अभी तक। तो बहुत सारे साथी हैं जो स्टेट वेयर हाउस जो है कॉर्पोरेशन है उससे हटा दिए गए सिक्योरिटी गार्ड, ठीक है। लेकिन जिसका नहीं हुआ तो अभी तक आप लोगों को पता है, पिछले हमने जो एक लेटर दिखाया था उन्होंने ये लेटर मतलब लिखा हुआ था उसमें कि अभी जो टेक्निकल इशू के कारण बहुत सारे कर्मचारियों का या फिर किसी भी कारण से मान लीजिए विभागीय देरी के कारण ही उसमें ये लिखा हुआ था लेटर में कि उनका रजिस्ट्रेशन नहीं हो पाया तो उनका जो टेंडर आगे बढ़ा दिया गया था। तो जिनका भी नहीं हुआ है तो आगे हो जाएगा। ये विभागीय लेवल पर परेशानी चल रही है, कौशल रोजगार निगम के लेवल पर परेशानी नहीं है अगर किसी का रजिस्ट्रेशन नहीं हुआ है तो। इसके बाद एनिमल लवर्स जी यहाँ पर बोल रहे हैं, सर जो गांव में लगे हुए हैं पब्लिक हेल्थ में kache karmchariयों को कौशल रोजगार निगम में होगा या नहीं। देखिए साथ ही मैं आप लोगों को बता दूं कि इसमें स्पष्ट एक बात बोली गई थी, आउटसोर्सिंग पॉलिसी वन के तहत जो कर्मचारी लगे हुए हैं फुल टाइम के, उन सभी का रजिस्ट्रेशन कौशल रोजगार निगम में होगा। अगर आपका डिपार्टमेंट नहीं कर रहा तो आपके डिपार्टमेंट की देरी है, कौशल रोजगार निगम की तरफ से देरी नहीं है, ठीक है। तो ये बात स्पष्ट है कि आउटसोर्सिंग पॉलिसी एक का कोई भी कर्मचारी लगेगा तो वो दोस्तों वो लगेगा कौशल रोजगार निगम के थ्रू। हाँ, कुछ ऐसे नियम हैं जिसमें कुछ छूट दी गई है, भाई कुछ कर्मचारियों की वहाँ पर संख्या नहीं बताई गई है, उनकी सैलरी डिस्क्लोज नहीं की गई, उनके बारे में नहीं बताया गया है, तो ऐसे कर्मचारियों को कौशल रोजगार निगम नहीं लेगा। कुछ कर्मचारी जो ठेकेदार के थ्रू भी लगे रहेंगे, ऐसा भी उसमें प्रावधान है। जो तीस छः दो हज़ार बाईस का जो लेटर जारी किया गया था आप लोग उसको पढ़ सकते हैं, उसमें थोड़ा सा एक जो है कॉलम उसमें दिया हुआ है इससे रिलेटेड, ठीक है। तो मेरे ख्याल से आप लोगों के सवालों के जवाब मिल गए होंगे। ये थे सारे के सारे आप लोगों के सवालों के जवाब। अगर आप भी चाहते हैं हरियाणा में एजुकेशन से रिलेटेड कौशल रोजगार निगम से संबंधित सभी प्रकार की जानकारी समय पर पाना तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। Thank you very much.